हाँ जी, राम राम जी सभी लोगों को, जितने भी मेरे चैनल पे न्यू आ रहे हैं और जो आ चुके हैं उन सब का मेरे चैनल पे बहुत बहुत स्वागत है। और मेरा नाम है मधु, जैसे कि आप लोग जानते हो। और आज सुबह से ही मैंने स्टार्ट किया, कल मैंने कोई वीडियो नहीं बनाई क्योंकि कल जो है वो तबीयत ठीक नहीं थी, ऐसे ही बुखार जैसा आ गया था, थोड़े गला भी अभी ऐसा ही लग रहा है बैठा बैठा सा। और सबसे पहले आप सब लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद, आप लोग मुझे इतना ज़्यादा सपोर्ट कर रहे हो और मेरे पास वर्ड नहीं है आपका धन्यवाद करने के लिए। समझ नहीं आता कि मैं कैसे आप लोगों का धन्यवाद करूं। और बहुत अच्छा साथ आप लोगों का मिल रहा है। और हाँ, काफ़ी लोग ऐसे भी हैं जो वीडियोस देखते हैं बट अभी उन्होंने सब्सक्राइब नहीं किया है, तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, लाइक कर दिया करो और कमेंट तो आप लोग करते ही हो, बहुत अच्छे कमेंट करते हो, बहुत अच्छा लगता है। और एक जो एक बात बोलना चाहूँगी, हमारे हिमाचल ते संजय भाई एक तिन्हें बहुत अच्छा कमेंट कर रखा था कि तुसी जो हिमाचली बोली है कि बढ़ावा लगी देने, तो ये बहुत अच्छी बात थी। तो भाई जी ते ते जगह ते सारी पहचान है, इसे बोलना तो बहुत ज़रूरी है ना। ये नहीं है कि आज से इतना थे या मतलब आगे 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 ये चलती रही तो ये तो माखे भी नहीं लगता खरा। तो ये जेह्ड़ा है बाकी सारे सबसे पहले तो माखे अपने घरों दा सपोर्ट मिलेआ, मतलब हिमाचल दा सपोर्ट मिलेआ, हिमाचल मेरा घर आ ते तेरा माखे सपोर्ट मिला। तो तुसा सभी दा बहुत बहुत धन्यवाद, जितने भी मेरे हिमाचली हैं सब सभी दा बहुत बहुत धन्यवाद, दिल से धन्यवाद भैया। और आ, सभी बहनों का, बहुत सी काफ़ी बहनें मेरी बहुत अच्छा बहुत अच्छा, जैसे आप इतना अच्छा कमेंट करते हो ना, मन बहुत खुश होता है कि नहीं फिर कि हमारे काम को आप लोग पसंद कर रहे हो ना, तो ऐसा करता है कि और ज़्यादा अच्छा करने की कोशिश करें। तो ऐसे ही था, कल फिर मैंने वीडियो नहीं बनाया, तो आज मैंने सुबह से ही, जैसे मैं काउ शेड से आई, मैं सुबह साढ़े पाँच बजे उठ गई थी, तो मैंने फटाफट पहले चपाती बनाई, तो उसके बाद फिर मैं काउ शेड चली गई। उसके बाद आने के बाद मैंने सब्ज़ी बनाई। मैं क्या तो काफ़ी दिनों से बोल रहे थे कि, कि आप रेसिपी का भी डाल दिया करो, तो मैं रेसिपी का इसलिए नहीं डालती क्योंकि आजकल हर घर में तो जानते हैं ना सब कुछ भी, मुझे ऐसा लगता है कि यार बोलें क्या बता रही है, तो नॉर्मल सा खाना खाते हैं, सिंपल सा, क्या ऐसा कुछ खास नहीं <laughs> वो होता। तो मैंने चलो आज मैंने जो भी बनाया मैंने डाल दिया उसमें अपनी वीडियो, तो आप वीडियो को प्लीज़ पूरा देखिएगा और मुझसे कोई गलती हो जाए तो प्लीज़ माफ़ करना मुझे। और भगवान आपको हमेशा खुश रखे। और प्लीज़ अगर हो सकता है आपसे पॉसिबल हो सके तो शेयर भी कर देना। काफ़ी लोगों ने मेरे चैनल को वीडियोस को शेयर किया हुआ है, उनका बहुत बहुत धन्यवाद। और जो अभी कर सकते हैं वो भी कर देना। और चलिए फिर देख लेते हैं मैंने आज क्या किया। वीडियो अच्छा लगेगा तो प्लीज़ लाइक कमेंट ज़रूर करना, शेयर। तो थैंक यू सो मच. मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में किसी नेक्स्ट टॉपिक के साथ। आजकल थोड़ा सा काम लगा है तो मुझे इतना टाइम, मैं हर जगह का शूट करूँगी, हर जगह का बताऊँगी अपने पूरा कल्चर, बोली, हर चीज़ का। अभी आजकल काम लगा हुआ है तो उसके लिए सॉरी।
तो यहाँ पे मैंने सबसे पहले आ, हमारे जो चूल्हे के बर्तन होते हैं इनको मिट्टी से जो है लीपना मिट्टी लगानी पड़ती है ताकि धोते समय जो है जल्दी से इनकी जो कालिख होती है वो निकल जाए। तो मैंने पहले इसको जो है वो मिट्टी लगा रही हूँ मैं। तो फिर ये साफ़ रहते हैं मैक्सिमम साफ़ तो क्या <laughs> धो के साफ़ हो जाते हैं। यही होता है हमारे गाँव में गाँव का जो कल्चर होता है। और फिर यहाँ पे अब मैं आग तो मैंने वैसे सुबह जलाई थी जब मैं काउशेड गई थी, पर अभी जो है वो फिर से बुझ गई थी तो मैं फिर से जलाऊँगी। बर्तन मैंने रख दिया है चूल्हे के ऊपर। और मैं बातें भी कर रही हूँ यहाँ पे, मेरे पति भी हैं, चाय बना रहे हैं। <laughs> मैंने बोला मैं सब्ज़ी बनाती हूँ, उन्होंने काम पे जाना तो फिर जल्दी जल्दी से थोड़ा, तभी तो मैं उनको वीडियोज़ में नहीं ला पाती, वो सुबह निकल जाते हैं। अगर मैं सुबह शूट कर दूँ कुछ तब तो वो आ जाते हैं, शाम को वो लेट आते हैं। मैं शाम का भी, भी शूट नहीं करती, मैं दिन को ही करती हूँ, जो वीडियो बनाती हूँ वो दिन को ही, तो तब मुझे प्रॉब्लम आती है। होती है हमारी आग कितनी अच्छी जली है ना, मज़ा आ जाता है सर्दियों में आग सेकने का भी। और चूल्हे के ऊपर खाना बनाने के <laughs> गाँव में दो दो क्या बहुत फ़ायदे हैं। आग मिल जाती है सेकने को, पानी गर्म हो जाता है वो भी मुफ़्त का, लकड़ियाँ हमारे जंगलों में बहुत होती हैं वो भी मुफ़्त की, और खाना बन जाता है। और सबसे बड़ी बात चूल्हे का खाना तो बहुत ज़्यादा टेस्टी होता है और बहुत ही ज़्यादा और अच्छी आँच पे पकता है ना वो। तो आपको पता ही है कि बनावटी चीज़ों के ऊपर जो भी हम कुछ करते हैं वो अच्छा से अच्छी तरह से नहीं होता हो पाता, तो इस वजह से ये करके हमारे को बहुत ज़्यादा बेनिफिट होता है चूल्हे का। गैस भी है आजकल ख़त्म हुई है तो ग्यारह बारह तारीख को आती है, तो तभी भरवा सकते हैं गाँव में, जैसे गाड़ी आती है गैस की, तो उससे पहले यहाँ पे मैंने थोड़ा सा ना स्पीड फास्ट कर दी है, नहीं तो बहुत लंबा जा रहा था वीडियो, तो मैंने सोचा कि थोड़ा सा इसको जो है वो कर लेती हूँ। और फिर मेरे को बार बार उठ के ना फ़ोन की <laughs> वो देखनी पड़ती थी, कैमरा बार बार उठ के ना, ऐसी दिक्कत होती है शूट करने में, बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम आती है। और इसमें फिर इसके बाद इन्होंने चाय बना दी। फिर मैंने इसमें और कुछ नहीं डाला था, बस यही हमारा डेली का होता है। सबसे मुझे तो ये अच्छा लगता है पेस्ट उसका लहसुन अदरक और मिर्च का, बाकी वो तो नॉर्मल है। सबसे पहले मेथी डाली थी, उसके बाद जो है बे बेण मतलब धनिया और जीरा, और मैंने ये डाला उसका पेस्ट। उसके बाद अब मैं टमाटर इसमें लगा दूँगी और नमक हल्दी, बस यही जो सभी तो जानते हैं। पर सबसे ज़्यादा जो टेस्ट आता है ना वो लहसुन अगर हम कूट के लगाएं तो वो बहुत अच्छा लगता है।
और आजकल ठंड बहुत ज़्यादा हो गई है हमारे यहाँ पे। हिमाचल में क्या ज़्यादातर पहाड़ी एरियो में ठंड बहुत हो चुकी है। और पहले इनका <laughs> मैं उठी थी यहाँ पे जो कैमरा सेट करने, वो सॉरी फ़ोन सेट करने, फ़ोन का कैमरा वो ये पूरे नहीं आ रहे थे ना तो मैंने सोचा कि चलो अभी अभी टाइम है, अभी अभी इनको कैप्चर कर लेती हूँ, अदरवाइज़ तो ये आते नहीं। मतलब टाइम भी नहीं लगता जैसे दिन से शूट करती हूँ तो अभी अभी <laughs> मैंने फटाफट से मौके का फ़ायदा उठा लिया। और देखो सामने नहीं कर रहे हैं बाय, ऐसे ही कर रहे हैं। ये कैमरे को पता नहीं क्या हो रहा था इसको, कभी बीच से धुंधला आ जाता था अपने आप ही। आज मैंने फ्रंट कैमरे से शूट नहीं किया ना तो पता नहीं लगता पीछे से कि क्या हो रहा है। तो बस यही होता है हमारा morning routine का। और आलू मैंने बनाए हैं, ये भी मैं बता दूँ आप लोगों को। ये देखो क्या हो रहा है, ये तो मुझे समझ नहीं आ रहा इसमें क्या हो रहा था। तो आलू मैंने लगाए थे, लास्ट मिनट मटर लगा के सब कुछ वो करके इसको बना दिया था। ये मैं आपको नज़दीक से बनाती हूँ। मेरा अच्छी तरह से मसाला देखो कितना अच्छा भून चुका है। अब पता नहीं है, जल्दी जल्दी रहती है हर काम की ना, कभी निकलना काम को, कभी कहीं कभी कहीं। और हाँ प्लीज़ मैं आपसे कहना चाहूँगी कि मैंने बोल भी दिया है शुरू में कि थैंक यू सो मच, आप मुझे बहुत ज़्यादा सपोर्ट कर रहे हो, आप लोगों का बहुत ज़्यादा प्यार मिल रहा है, इसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। और और बहुत कुछ बोलना चाहती हूँ पर मैं तो बोलते बोलते भूल जाती हूँ मुझे <laughs> कि ये वाली मुझे बड़ी गलत बीमारी है। मैं जैसे बोलने पहले बहुत सोच के रखती हूँ कि मैं ये भी बोलूँगी वो भी बोलूँगी, पर जैसे ही मैं बोलना मतलब स्टार्ट करती हूँ ना तो मुझे भूल जाता है कि मैंने क्या बोलना है। ये टमाटर मैं ना ऐसा कड़छी की हेल्प से जो अच्छी तरह से उनको ऐसे बारी मतलब वो क्या बोलते हैं अब उनको, मसाले में अच्छी तरह मिक्स हो जाएं, उन उनमें वो गिटड़ियाँ जैसी ना रहें टमाटरों की, तो इसलिए मेरे को ये करना पड़ा। टाइम तो लगता है चूल्हे पे थोड़ा, जैसे अप डाउन होती रहती है आग, कभी ज़्यादा जल जाती है कभी कम हो जाती है, तो उस वजह से ये तो होता है। पर मतलब जो है बहुत अच्छा लगता है, खासकर मुझे तो सर्दियों में तो, गर्मियों में तो फिर भी मैं गैस का यूज़ कर लेती हूँ ज़्यादातर, पर सर्दियों में तो मैं बिल्कुल ही चूल्हे को वो करती हूँ।
और अब यहाँ पे हमारे, हम बातें भी कर रहे हैं और खाना भी बना है। बच्चे अभी सो रहे हैं, सो क्या उठ गए हैं अभी रूम में हैं, काम कर रहे हैं उन्हें अपना स्कूल का। और प्लीज़ मुझे ज़रूर बताना कैसा लगा आपको मेरे आलू की रेसिपी। <laughs> रेसिपी क्या बोलना है, आलू तो हर घर में बनता है, बस ऐसे ही बनता है जैसे मैंने बनाया। मैं कोई ऐसा नहीं किसी खा रही हूँ, मैंने ये बताया कि मैंने ऐसे मतलब ऐसे बनाया। और इसमें थोड़ा सा पानी लगा दूँगी, क्योंकि इन्होंने जो, इन्होंने भी खाना ले जाना, बच्चों ने भी खाना। और फिर बाद में दिन को जो है, दिन को तो मैं रहती हूँ अकेली खाना खाने वाली। तो ये लकड़ियाँ बस आगे हमारे अब लकड़ियों का काम भी चल पड़ेगा। तो यही वजह थी कि मैं आपको बताना चाहती थी कि ये क्यों जो है वीडियो में नहीं आते। तो यही वजह थी कि ये सुबह चले जाते हैं। अब आप सोचो कि सुबह चले जाना इन्होंने आठ बजे, मुझे सुबह वैसे भी मैं सुबह का बहुत कम शूट करती हूँ। ये जाने होते काम पे, बच्चे जाने होते हैं स्कूल, तो मैं नहीं कर पाती थी। मैं दिन को ही ब्लॉगिंग करती हूँ तो मैं शूट करती हूँ हर चीज़, तो फिर ये कैसे आ पाएंगे। पर चलो घर पे रहेंगे उस दिन ज़रूर आएंगे वीडियो में। तो अब आप मुझसे कोई नहीं पूछेगा कि ये क्यों नहीं आते वीडियो में। ये मेन रीज़न था कि मेरे पति जो है वीडियो में इसलिए नहीं आ पाते कि वो घर काम पे चले जाते हैं और शाम को लेट आते हैं। सुबह शाम को फिर मैं नहीं बनाती वीडियो क्योंकि अच्छा नहीं आता क्वालिटी कैमरे का। तो thank you so much, please comment कर।